हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर मैं आशीष झा आपके साथ में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड क्रूशियल टॉपिक को लेकर के आया हूँ, जिसको लेकर के आज पूरे देश भर में बहुत सारी बातें हो रही हैं एंड कई सारे लोग कंफ्यूज भी हो रहे हैं, जबकि एक बहुत बड़ा गुड न्यूज़ है that finally centre ने डायरेक्ट सेलिंग की गाइडलाइंस जो कि 2016 में इशू हुई थी, उसके बाद में आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आया है। Direct selling guidelines are now converted into direct selling rules. अब वो रूल्स में कन्वर्ट हो गए फ्रेंड्स। मैं बता दूं कि गाइडलाइंस और रूल्स में क्या डिफरेंस होता है फ्रेंड्स। गाइडलाइंस जो होती हैं वो है कि आपको ये चीज को फॉलो करना चाहिए, ठीक है ना, आपको एक प्रिस्क्रिप्शन दिया जाता है। और रूल क्या होता है, वो नियम है, अगर आप फॉलो नहीं करेंगे तो उसको नियम का उल्लंघन माना जाएगा। जैसे कि आपको कहा गया कोविड से पहले मास्क लगा लीजिए, सारी चीजें कर लीजिए, आपको एक बेसिकली एहतियात बरतने के लिए मास्क लगाने के लिए कहा गया, that is a guideline, okay. And rule क्या था, जब आप मास्क नहीं लगाएंगे तो आपको चालान कर दिया जाएगा, आपको फाइन कर दिया जाएगा, you know, तो इसको कहते हैं रूल। तो अभी क्या है, पहले डायरेक्ट सेलिंग गाइडलाइन जब 2016 में आई तो गवर्नमेंट ने कुछ चीजों को आइडेंटिफाई किया कि these are the things that we should be doing, okay. लेकिन जैसे ही अभी 2021 की हम बात कर रहे हैं तो अब अभी तक भी बहुत सारी जगहों पर चीजें लागू नहीं हो पा रही थी, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ एक आपके पास में you know एक बेंचमार्क था कि इसको फॉलो करना चाहिए, मतलब अच्छी बात थी, लेकिन अब वो एक नियम बन गया है और इस नियम का पालन जो कंपनियां या जो डायरेक्ट सेलर्स नहीं करेंगे उनको उसके उल्लंघन के लिए दंड भी मिल सकता है, ओके। इसी को लेकर के आज न्यूज आर्टिकल्स आए हैं और बहुत सारे लीडिंग न्यूज़पेपर्स में या फिर आप जाके गूगल पे अगर सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारी न्यूज मिल जाएगी और उसमें से कुछ न्यूज मिसलीडिंग भी प्रतीत हो रही है। ऐसा लग रहा है कि डायरेक्ट सेलिंग कंपनियां ही बैन हो गई, ऐसा भी फील हो रहा है। तो आज मैंने इस वीडियो को बनाने का निर्णय इसीलिए लिया because मैं चाहता हूं कि सभी लोगों के पास में खुशी की लहर दौड़े और सब लोगों को एक्चुअली मालूम चले कि ये जो न्यूज है वो क्या है। फ्रेंड्स, मैं स्क्रीन शेयर करके आप लोगों को दिखाना चाहता हूं। देखिए, मैंने गूगल पर डायरेक्ट सेलिंग न्यूज करके टाइप किया हुआ है और आज की ही न्यूज है, टॉप स्टोरीज में भी है, आप देख सकते हैं, government notifies new rules for direct selling industry, okay. उसमें एक न्यूज टाइम्स ऑफ इंडिया की है, एक न्यूज the Hindu की है और एक न्यूज the economic times की है, ठीक है। कभी कभार क्या होता है, न्यूज आर्टिकल को पढ़ने में ना कुछ कंफ्यूजन भी हो जाता है। हमारे कई सारे मित्र लोग कंफ्यूज हो गए हैं कि you know कहीं कहीं पर उन्होंने नाम पढ़ लिया है एमवे, टपरवेयर, ओरिफ्लेम को गवर्नमेंट ने बैन कर दिया पिरामिड स्कीम चलाने से, तो उनके दिमाग में क्या आ गया कि ओ बाप रे, अब तो एमवे बैन हो गई और वो मतलब हमें क्वेश्चन करने लगे। तो हमने कहा कि न्यूज को ठीक से पढ़ना बहुत जरूरी है और मैं आपके सामने में न्यूज को वन बाय वन फिल्टर करके लेकर के आऊंगा कि कैसे वो आर्टिकल जो है कंफ्यूज कर सकता है लोगों को। सबसे पहले मैं द हिंदू का आर्टिकल पढ़ूंगा। New rules for direct selling industry, government prohibits pyramid schemes, okay. इसमें आपको फोटो किसकी आ गई, एमवे की। अब जो व्यक्ति सिर्फ इतना ही देखेगा तो government prohibits pyramid scheme Amway दिखाई देगा उसको, उसको लगा कि एमवे प्रोहिबिट हो गया, ओके। अब इसको पढ़ते हैं।
Tupperware, Amway and Oriflame are among the key players in the direct selling industry. Excellent, बहुत बढ़िया। टू प्रोटेक्ट कंज्यूमर्स, कंज्यूमर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए सेंटर ने ट्यूसडे को बैन किया डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज को, like Tupperware, Amway and Oriflame. ये क्या न्यूज दे दिया? To protect consumers the centre on Tuesday banned direct selling companies like Tupperware, Amway and Oriflame. तो लोगों के दिमाग में क्या देगा, अच्छा टपरवेयर, एमवे, ओरिफ्लेम गलती कर रहे थे तो उसको गवर्नमेंट ने बैन कर दिया। उसकी अगली लाइन क्या लिखा हुआ है? फ्रॉम प्रमोटिंग पिरामिड और मनी सर्कुलेशन स्कीम्स। एक्चुअली जो न्यूज है वो ये है कि गवर्नमेंट ने पिरामिड और मनी सर्कुलेशन स्कीम्स को पालन करने वाली कंपनियों को डांट लगाई है, फटकार लगाई है और उनको रोकने के लिए कहा गया है। और एमवे, ओरिफ्लेम और टपरवेयर जो है वो उस फील्ड के टॉप प्लेयर्स हैं, ठीक है। लेकिन ये दोनों न्यूज कैसे मिक्स हो गया कि direct sellers like Tupperware, Amway और ओरिफ्लेम को प्रमोट करने से मना कर दिया और नोटिफाई किया कि ये नए रूल्स का पालन जो है या कंप्लायंस जो है वो नब्बे दिनों के अंदर में करना है। नाउ सच कंपनीज, अब आपकी दिमाग फिर ओ अच्छा Amway, oh now such companies will also be liable for the grievances arising out of the sale of goods or services by its direct sellers. मतलब इन कंपनियों को जो ग्रीवेंसेस होंगे, you know, अगर मान लीजिए कोई प्रोडक्ट्स को सेल कर रहे हैं, सर्विसेज को सेल कर रहे हैं, डायरेक्ट सेलर्स जो कर रहे हैं इस काम को, उसके ग्रीवेंसेस के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा। नॉर्मली दिमाग क्या सोचेगा, अच्छा नहीं होंगे रिस्पॉन्सिबल, इससे बोला जा रहा है, अच्छा एमवे, टपरवेयर और ओरिफ्लेम, दिमाग में यही चलेगा। The consumer protection direct selling rules 2021, 2021 में ये रूल्स लागू हो रहे हैं, as notified by the nodal consumer affairs ministry are to be complied. यानी कि ये जो पूरा अधिनियम आप देख रहे हो, ये नोडल जो मिनिस्ट्री है वो कौन सी हुई, कंज्यूमर अफेयर्स मिनिस्ट्री, ठीक है ना। अल्टीमेटली आपका जो you know आपकी सुरक्षा कवच कंज्यूमर अफेयर्स मिनिस्ट्री बनेगी, जो कि किसी कंज्यूमर के लिए है। तो इनको कंप्लाई करना होगा डायरेक्ट सेलिंग एंटिटीज के द्वारा भी, जैसे Amway, Oriflame, Tupperware direct selling entity है, एंड डायरेक्ट सेलर्स, जैसे कि हम डायरेक्ट सेलर्स हैं, okay, using e commerce platforms for their sale, जो कंपनियाँ ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स को यूज कर रही हैं उनको कंप्लाई करना पड़ेगा, okay. As per the new rules, state governments will have to set up a mechanism. जितनी भी राज्य सरकारें हैं उनको मैकेनिज्म सेटअप करना पड़ेगा जिससे कि वो मॉनिटर कर सके या सुपरवाइज कर सके इन एक्टिविटीज को जो डायरेक्ट सेलर्स या डायरेक्ट सेलिंग एंटिटीज कर रहे हैं। इस न्यूज को पढ़ने के बाद एक मिनट के लिए दिमाग जो है चौंक जाएगा कि अरे my goodness, लगता है ये सब बिजनेस जो है सब गलत था, अब सेंटर जो है इन लोगों की खैर नहीं, इन लोगों के साथ मतलब अब तो इनकी जो है वाट लगने वाली है। ये पढ़ करके बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं और कुछ लोगों ने तो इसके अगर बियॉन्ड जाएँगे हिंदी न्यूज़पेपरों में तो और आगे लिख दिया है, उस पर तो मैं जाऊँगा ही नहीं। अब मैं आता हूँ दूसरे न्यूज आर्टिकल पर, टाइम्स ऑफ इंडिया पर आता हूँ। ये article neutral, government notifies new rules for direct selling industry, okay. अब इसमें क्या है आप पढ़िए। The centre on Tuesday banned direct selling companies from promoting pyramid and money circulation schemes as it notified new rules for the direct selling industry. Centre ने किसको बैन किया? डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज को, जो कि pyramid and money circulation schemes को प्रमोट कर रहे थे, उसको बैन किया, right.
एंटिटीज को इंश्योर करना होगा कॉम्प्लायंस इन रूल्स का नब्बे दिनों के अंदर में। तो ये तो गुड न्यूज है, एक्सेलेंट कि वो जा रहे जो फ्रॉडुलेंट प्लेयर्स हैं जो कि मनी सर्कुलेशन स्कीम्स चला रहे थे वो सब बैन हो जाएँगे। Okay, direct selling companies will also be liable for the grievances arising out of sale of goods and services by direct sellers, जो कि आपने उत्तर भी पढ़ा। अब अगली line, Tupperware, Amway and Oriflame are among the key players in the direct selling industry. तो यहाँ पर क्या है, ये बता रहा है कि इस इंडस्ट्री के ये की प्लेयर्स हैं, ये तीन। ये नहीं बता रहा कि ये मनी सर्कुलेशन स्कीम कर रहे हैं, लेकिन उधर कैसा लग रहा था, उधर यही मनी सर्कुलेशन स्कीम कर रहे हैं। Okay, Consumer Protection Direct Selling Rules 2021 notified by the Nodal Consumer Affairs Ministry are to be complied with by both direct selling entities and direct sellers. मतलब ये कंपनी पे भी लागू हो रहा है और आप पर भी लागू हो रहा है। As per the new rules, state governments को सेटअप करना पड़ेगा मैकेनिज्म टू मॉनिटर, इसको हम डिस्कस कर चुके हैं। तो आप न्यूज देख रहे हो कैसे न्यूज डिफरेंट प्रतीत होता है और कैसा कंफ्यूजन होता है। अब मैं व्यूअर्स के लिए बता दे रहा हूँ कि एक्चुअली पिरामिड स्कीम या ये मनी सर्कुलेशन की स्कीम हम कहते हैं वो होता क्या है। Any company which is taking a joining fee, कोई भी कंपनी रिक्रूटमेंट के लिए अगर फी ले रही है तो वो बेसिकली मनी सर्कुलेशन या पिरामिड स्कीम के अंतर्गत आ जाती है। ओके, पिरामिड की अगर बात करें तो पिरामिड दुनिया में सभी एंटिटीज पिरामिड ही हैं, एक कॉर्पोरेशन भी पिरामिड ही होता है। ओके, उसी में लीगल पिरामिड और इलीगल पिरामिड की बात आती है, राइट। आप जैसे मान लीजिए इलीगल पिरामिड किसको कहेंगे कि देखिए पिरामिड का मतलब क्या होता है, I will show you by a diagram, look at this. देखिए, so this is a pyramid. Now by structure pyramid is a very good thing, है ना, आ, मतलब दुनिया का सात आश्चर्यों में हम उसको गिनती करते हैं पिरामिडों को। अब पिरामिड में क्या होता है कि यहाँ पर मान लीजिए बॉटम पर आप है कस्टमर, ठीक है, और यहाँ पर टॉप पर वो है जो आपको प्रोवाइडर है, जो आपको प्रोवाइड कर रहा है कोई चीज को, राइट। अब कस्टमर के पास में जो उसके पास जो वैल्यू है वो क्या है, मनी। तो कस्टमर जो है थ्रू ए चेन मनी जो है वो ऊपर सेंड करता है, उसने मनी को ऊपर सेंड किया, ओके। अब थ्रू ए चेन उसको नीचे में वैल्यू आनी चाहिए, इसको कहते हैं लीगल पिरामिड। फॉर एग्जाम्पल, आपने एक साबुन खरीदने के लिए पैसा दिया रिटेलर को, रिटेलर ने होलसेलर को दिया, होलसेलर ने डिस्ट्रीब्यूटर को दिया, डिस्ट्रीब्यूटर ने सुपर स्टॉकिस्ट को दिया, और उसने कंपनी के माध्यम से आपको जो है बदले में साबुन वापस सेंड कर दिया। तो ये क्या हो गया, आपने मनी भेजा, साबुन चल के आ गया। You are satisfied, you got your product, that is called a legal pyramid. Okay, आप एक कॉर्पोरेशन को अपना सर्विस देते हो, राइट, आप जॉब करते हो और उस कॉर्पोरेशन से सैलरी आपको निकल के आती है। अगर आप सर्विस दोगे और आपको सैलरी नहीं निकल के आएगी तो क्या होगा, वो इलीगल काम हो जाएगा। You can hold them responsible for labour law के अगेंस्ट में आप, आप वो काम कर रहे हैं, आप उनको बोल सकते हो। हम टैक्सेस पे करते हैं, हम सब सिटीजन हैं, टैक्सेस पे करते हैं, तो हम लोग टैक्सेस गवर्नमेंट को पे करते हैं और गवर्नमेंट उसके बदले में अगर गवर्नेंस ना करे या हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट या हमारी you know wellbeing की तरफ ध्यान ना दे तो फिर क्या होगा, will topple the government. क्यों? क्योंकि उसने हमारे को वैल्यू नहीं दिया, हमने उसको दिया वैल्यू, उसने हमको वैल्यू नहीं दिया।
लेकिन अगर अगर हम you know illegal pyramid की बात करें तो वहाँ पर जो है कस्टमर पे करता है। लेट से रिक्रूटमेंट के लिए उसने फ़ी पे किया पाँच हज़ार रुपए की। आप आइए हमारी कंपनी में मेंबर बन जाइए, आज ही आए जुड़े मेंबर बन जाए। ओके, लेट से ये देखिए, ये भोले बाबा का प्रसाद है और उसको आपको हाथ में दिया, हिमालय से लाए थे, इसको हाथ में रख लीजिए, इसको किसी को दीजिएगा मत, ये बहुत ही कॉम्प्लिकेट you know मुश्किल से आप मिला है, इसको दीजिएगा मत किसी को, पाँच हज़ार रुपए लाइए। और एक काम कीजिए, लेफ़्ट और राइट, ए और बी भी जोड़ लीजिए, ठीक है ना, भोले बाबा की कृपा होगी। और उसके बाद में आपको लेफ़्ट राइट जोड़ने से पंद्रह सौ रुपये आएगा। ओके, और उसके बाद वो जब लेफ़्ट राइट जोड़ेंगे तो आपको बारह सौ आएगा, और वो जब लेफ़्ट राइट जोड़ेंगे आपको हज़ार आएगा। ऐसे करते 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 आपको कार आ जाएगी, फिर आप सिंगापुर चले जाएँगे, फिर आपको मर्सिडीज मिल जाएगी, फिर आपको बंगला मिल जाएगा, और आपको ये फंड और वो फंड मिला करके सब हो जाएगा। अब उसमें क्या हुआ, प्रोडक्ट ही गायब हो गया। ये सिर्फ़ मनी सर्कुलेशन स्कीम, नीचे से जैसे पैसा आ रहा है वैसे आप उसका एक सर्टेन परसेंटेज बांट रहे हैं, और सारा पैसा अल्टीमेटली ऊपर में जाकर के ऐसे ऑपरेटर के पास बैठ रहा है, जिसको हम फ्लाई बाय नाइट ऑपरेटर कहते हैं, जो स्कीम्स को रन करते हैं, जो आगे चल के स्कैम्स बन जाते हैं। जैसे हम सबने सुना था स्पीक एशिया के बारे में, शारदा स्कैम के बारे में, हम सब जानते हैं, इसको हम चिट फंड्स भी बोलते हैं। तो कई बार क्या लगता है ना कि they look similar to companies like Amway and Tupperware जो वो काम कर रही है, बट अगर आप देखोगे एमवे को ध्यान से तो एमवे में क्या है, रिक्रूटमेंट की कोई फी नहीं है, कोई फी नहीं है। जो लेजिटिमेट Direct Selling Companies होती हैं उसमें रिक्रूटमेंट की कोई फी नहीं होती है। You can register without any fee, यानी मेंबरशिप हैज गॉट, वैसे भी मेंबरशिप का क्या value, what is the value of membership? मैं एमवे का मेंबर बनूं, उसका वैल्यू क्या है? Okay, you register as a business entity. Amway के केस में उसको एमवे डायरेक्ट रिटेलर या एमवे डायरेक्ट सेलर कहते हैं। ओके, रजिस्ट्रेशन में कोई कॉस्ट नहीं, लेकिन अगर आपको प्रोडक्ट खरीदने हैं तो प्रोडक्ट का आप प्राइस देंगे, आपको बदले में प्रोडक्ट मिल जाएगा। अब Direct Selling Companies go one step even further. वो क्या करते हैं, वो जो लेजिटिमेट Direct Selling Companies हैं, चूँकि वो एक बहुत ही मॉडल कंज्यूमर एम्पावरमेंट करना चाहते हैं, तो they also go one step ahead कि वो आपको मनी रिफंड गारंटी भी प्रोवाइड करते हैं, because they claim that their product quality is really superior. इनका क्लेम होता है। And we are proud to say कि एमवे के अंदर में we have thirty days money back guarantee, not just you know thirty days money back guarantee, but thirty percent usage के अंदर तीस प्रतिशत प्रोडक्ट को इस्तेमाल करके, अगर मैं इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करके देख लूँ और मुझे अच्छा लगे और तब you know अगर अच्छा ना लगे तो मैं इसको रिफंड कर सकूँ, ये बहुत बड़ी बात है। तो इससे कंज्यूमर एम्पावर होता है। कंज्यूमर को प्रोडक्ट को सेलेक्ट करने के लिए उसको रिस्क फ्री एनवायरनमेंट दिया जाता है, इसको लीगल पिरामिड कहते हैं। बट अक्सर चूँकि पिरामिड पिरामिड की बात होती है इसलिए पिरामिड को बोल करके लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। टेक्निकली अगर देखा है तो लीगल और इलीगल पिरामिड अलग अलग होते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स अभी हम लोग वापस आते हैं जो हम न्यूज आर्टिकल्स को स्टडी कर रहे थे, पिरामिड एंड पॉन्जी स्कीम या फिर मनी सर्कुलेशन स्कीम कहते हैं किसको है। तो जो कंपनियाँ आपको रिक्रूटमेंट पर ले रही हैं फीस, जैसे I give an example, एक कंपनी कहती है मैं आपको, आप दस हजार रुपए दो, मैं आपको हंड्रेड मेगाबाइट वेब स्पेस दूँगा, ई लर्निंग में कुछ सॉफ्टवेयर आपको सिखाऊं।
या आपको मैं गोवा के अंदर में थ्री नाइट्स का पैकेज दूँ, अब वो थ्री नाइट्स का पैकेज आपको देगा, लेकिन गोवा जाने के लिए जो एयर फेयर है वो आपको नहीं देगा। तो बहुत सारे लोग चूंकि they come from lower middle income background and they come from middle income background, तो उसमें हो सकता है कि सौ में से सत्तर लोग कभी गोवा जाएं ही ना, यानी उन्होंने जो दस हजार रुपए पे किए वो दस हजार रुपए प्योर प्रॉफिट हो गया कंपनी का, क्योंकि वो सब चीजें समय सीमा के अंदर में रहती है। जैसे मेरे एक ड्राइवर ने एक टाइम पर एक कंपनी ज्वाइन करी थी, उस कंपनी ने उसको करीबन सात हजार रुपए में वही गोवा का you know two night three days का पैकेज दिया था, और जब उसने उस पैकेज को ले लिया उसको लगा कि भाई मेरे तो पैसे वसूल हो गए क्योंकि मेरे को तो पैकेज मिल गया, लेकिन ही रियलाइज्ड कि उसके अंदर में उसको एयर फेयर तो है ही नहीं उसके पास जाने के लिए, he doesn't have the money to go by you know flight और you know even train, उनके पास तो वो नहीं है, तो उनको अलग से इन्वेस्ट करके जाना पड़ेगा, और उसके बाद फिर उसमें भी बहुत सारे terms and conditions ultimately had to forgo, वो पैसा सारा का सारा फोरगो हो गया। तो ये सब एक डिस्गाइज्ड मनी सर्कुलेशन स्कीम होती है फ्रेंड्स, ओके। या हंड्रेड मेगाबाइट वेब स्पेस, क्या करूंगा जी उस वेब स्पेस का मैं, मुझे करना ही नहीं कुछ, मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर नहीं हूं, जब मुझे कोई वेबसाइट नहीं बनानी है, मुझे कोई इसके ऊपर कुछ करना नहीं, what will I do, उसकी वैल्यू नहीं है। लेकिन अगर मेरे को साबुन की वैल्यू है तो मैं साबुन को खरीद सकता हूं, जितनी मर्जी खरीद सकता हूं, मुझे कम क्वांटिटी चाहिए तो कम खरीद सकता हूं, ज्यादा तो ज्यादा चाहिए। This is where I have my own rights. तो things that I can actually purchase and also sell, they qualify as you know valid goods and services. Things that I can only purchase, वो हंड्रेड मेगाबाइट वेब स्पेस खरीद के क्या मैं बेच सकता हूं? Am I allowed to sell? वो एंटीक घड़ी अगर मेरे को खरीद करके क्या मैं बेच सकता हूं? क्या मुझे अलाउड है सेल करने का? हाँ, वो बाबा जी का प्रसाद मेरे को अलाउड है? शायद नहीं। तो ओनली जो products and services which are sellable, जिसको हम सेल कर सकते हैं, marketable, and even price should be comparable. इसका रेगुलेशन गवर्नमेंट खुद करती है कि आपका price can not be abysmally high. ऐसा नहीं कि मार्केट में अगर साबुन चालीस रुपए का है तो आप चार सौ रुपए का साबुन दे रहे हो, ऐसा नहीं हो सकता है। मार्केट में साबुन दस रुपए से लेकर सौ रुपए के बीच में है, ओके, तो आपका भी कहीं बीच में होगा। That is how, मतलब it has to be competitive. ये चीजें गवर्नमेंट खुद इंश्योर कर रही है। We are so happy that two thousand twenty one में finally the rules have come, और अब legitimate players, now we have the protection of government, consumers are protected, direct sellers are protected, and now we can play like anything. मजा आने वाला दोस्तों। लेकिन अब असली न्यूज आपको दिखाता हूं मैं, जहां पर आपके you know बांछें खिल जाएंगी। देखिए इकोनॉमिक टाइम्स को पढ़िए, Direct Selling Companies Banned from Promoting Pyramid Schemes. Okay, मैं इसको थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूं। Okay, sorry, see, the government on Tuesday banned direct selling companies from promoting pyramid and money circulation schemes as it brought out new rules for the industry in a move that would separate legitimate players like Amway, Tupperware, Oriflame from Ponzi scheme operators. एक पैराग्राफ में क्लियर हो गया कि देखिए Amway, Tupperware, Oriflame जो है वो लेजिटिमेट प्लेयर्स हैं और बाकी जो प्लेयर्स हैं वो पॉन्जी स्कीम्स हैं। तो इन सही प्लेयरों को बाकियों से सेपरेट करने के लिए एक नियम लाया गया है।
जब भी, भी बॉलीवुड का नाम लेंगे तो खान ब्रदर्स का नाम लेंगे, आप क्या कहते हैं अमिताभ बच्चन साहब का नाम लेंगे, अक्षय कुमार का नाम लेंगे, जब भी, भी पानी बोतलों का नाम लेंगे तो बिसलेरी का नाम आएगा ही आएगा। उसी प्रकार से जब भी, भी आप you know <clears throat> क्या कहते हैं क्रिकेट का नाम लेंगे तो विराट कोहली, सचिन तेंदुलकर का नाम, धोनी का नाम आएगा ही। वैसे जब भी, भी डायरेक्ट सेलिंग का नाम लेंगे तो एमवे, टपरवेयर, ओरिफ्लेम का नाम आएगा, because ये लोग उसके सिरमौर हैं, शीर्ष पर है। इसीलिए न्यूज आर्टिकल्स में भी इन्हीं का नाम आता है। इसलिए आपको अंडरस्टैंड, ओके। और ये लेजिटिमेट प्लेयर्स हैं, ये इकोनॉमिक टाइम्स बोल रहा है, तो don't let your mind get confused कि भैया एमवे डायरेक्ट और you know Tupperware को कोई बैन कर रहा है या उनके कुछ you know illegal activities चल रही है, इसको कंफ्यूजन मत लाइए please. They are the most legitimate players and you know they are carving the future of so many people. Please try to understand. Direct sellers must have at least one physical location as their registered office within the country. ऐसे बहुत सारे प्लेयर्स हैं जो इंडिया से बाहर से ऑपरेट कर रहे हैं, स्पेशली जो अभी नया ये क्रेज आया है बिटकॉइन का, तो बहुत सारे operator multi level marketing schemes चला रहे हैं बिटकॉइन के अंदर, but they do not have the guts to operate out of India, they are operating outside India. कुछ ऐसे भी प्लेयर्स हैं जो कि मतलब नेटवर्क मार्केटिंग चला रहे हैं आउटसाइड इंडिया करके, because वो they have the fear that they will get caught legally, वो उस ट्रैप में आ जाएंगे, तो उनका एटलीस्ट एक रजिस्टर्ड ऑफिस कंट्री के अंदर में होना चाहिए और उनको एक डिक्लेरेशन करना पड़ेगा कि वो किसी पिरामिड स्कीम या मनी सर्कुलेशन स्कीम के अंदर में नहीं काम कर रहे हैं as per the consumer protection direct selling rules 2021, जो कि नोटिफाई किया गया है by the ministry of consumer affairs, food and public you know distribution. ये जो नए रूल हैं ये क्लैरिटी लेकर के आएंगे मार्केट प्लेस में और इम्पिटस देंगे इंडस्ट्री को। रजत बनर्जी जो चेयरमैन हैं self regulatory industry you know body Indian direct selling association की, उन्होंने इकोनॉमिक टाइम्स को बताया फ्रेंड्स। ओके, अभी रजत बनर्जी कौन है ये भी हम लोग जरा देख लेते हैं। तो रजत बनर्जी साहब जो हैं आप देख सकते हैं इंडियन डायरेक्ट सेलिंग एसोसिएशन के जो आपके चेयरमैन हैं वो कौन है? He is a VP corporate affairs of Amway India. Look at this. तो जिस कंपनी के जो वीपी कॉर्पोरेट अफेयर्स हैं वो <clears throat> इडसा के चेयरमैन है। मतलब आप समझो कि जैसे फिक्की के चेयरमैन कौन होंगे? Somebody like a Birla, somebody like a Tata, somebody like a Narayan Murthy, somebody who's holding that, you know, uh, credibility, उन्हीं को बनाया जाएगा फिक्की या एसोचैम का, you know, chairman, जो कि इंडस्ट्री को रिप्रेजेंट करते हो। उसी प्रकार से आप देख सकते हैं कि इंडियन डायरेक्ट सेलिंग एसोसिएशन एक कॉमर्स की बहुत डायरेक्ट सेलर्स की एक एसोसिएशन है जो सारे डायरेक्ट सेलर्स के राइट्स को प्रोटेक्ट करती है, एनहांस करती है, इंप्रूव करती है। उसके चेयरमैन जो हैं वो एमवे के VP corporate affairs Rajat Banerjee. तो यूं ही तो नहीं बन जाएंगे, कुछ क्रेडिबिलिटी लेकर के आएंगे तब बनेंगे। सो फ्रेंड्स, एमवे बिजनेस को लेकर के आप 100% एश्योर्ड हो सकते हैं कि the best, most credible and the most, I would say, value based organization, one of the most value based, ऐसा नहीं कि बाकी नहीं होंगे, डेफिनेटली होंगे, one of the most value based organizations is Amway and you can place your bet on this company. पिछले 9 सालों से मैं इस बिजनेस को बिल्ड कर रहा हूं फ्रेंड्स, because मुझे 100% विश्वास है कि ये सही चीज है और मैं दावा कर सकता हूं यहां बैठे हुए जितने भी व्यूअर्स हैं वो आ जाएं और एक बार ठोस बातों के साथ में, कई लोग क्वेश्चंस कर सकते हैं, क्वेश्चन करना आपका अधिकार है, लेकिन तथ्यों के साथ में बात करें, because डायरेक्ट सेलिंग अब जवान हुआ है।
23 इयर्स हुए हैं एमवे को इंडिया में आए हुए, दो साल और अभी देखिएगा तो उसके बाद वो बिल्कुल 25 साल का एक नवयुवक बन जाएगा। और इसी टाइम पे क्या होता है ना, 20-25 साल के अंदर में करियर ब्लास्ट होता है आदमी का। तो वैसे ही अब एमवे जो है अपनी रवानी पर, अपनी जवानी पर आने वाला है और अपने नेक्स्ट फ़ेज़ में जाने वाला है। जैसा कि हमारे you know global CEO Milind Pant साहब ने भी बहुत रिसेंटली इंटरव्यूज़ में कहा था कि we are going to become a twenty thousand crore का मार्केट। 2000 करोड़ पे अभी रफली हम लोग हैं एंड 10 टाइम्स मल्टीप्लाई करके 20,000 करोड़ का मार्केट हम लोग कैप्चर करने वाले हैं। And these things are just the beginning. ये जो आप देख रहे हैं डायरेक्ट सेलिंग का जो रूल्स आ गए हैं, इससे एक सबसे अच्छी बात क्या होगी कि जितने भी इंप्लीमेंटेशंस नहीं हो रहे थे वो इंप्लीमेंटेशंस अब होने शुरू हो जाएँगे और जो फ्रॉडलेंट प्लेयर्स हैं और जो रियल लेजिटिमेट प्लेयर्स हैं उनके बीच में फर्क हो जाएगा फ्रेंड्स। तो this is a news to celebrate. नए साल से पहले इससे अच्छी न्यूज नहीं आ सकती थी। अब हम लोग चैन से और धमाके के साथ बिजनेस बिल्ड कर सकते हैं and we are super excited because 2021 जो है वो अपने आप को शांति से जब्त करके प्रिपेयर और प्लान करने का साल था। और 2022 जो है फ्रेंड्स, कहते हैं ना कि 2021 बीमारी का साल था, 2022 खुमारी का साल होगा। और 2022 में हम सब you know बड़े बड़े लेवल्स को क्वालिफाई करेंगे और बहुत बड़ा बिजनेस बिल्ड करके दिखाएँगे और देश की प्रगति में, तरक्की में एक सही और सार्थक भूमिका निभाएँगे। दैट्स इट. एंड इसी तरह से फ्रेंड्स आप हमारे वीडियोस को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहें और हम आपके पास में और रेलिवेंट चीजें लेकर के आते रहेंगे। Thank you and God bless.